दोस्तों, लोक कथाओं के भाग दो में आपका स्वागत है। नारियल का जन्म, यह कथा अंडमान निकोबार की है। पुराने समय में कार निकोबार के एल्कामेरो में दो मित्र रहते थे। एक का नाम असोंगी और दूसरे का नाम एनालो था। दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते थे। वे साथ साथ काम करते, जो कुछ वे कमाते उसे साथ साथ खाते और सुख दुख में साथ रहते। दोनों पूरे दिन काम में लगे रहते थे। कार निकोबार में एक बार सूखा पड़ा। हालाँकि निकोबार चारों ओर समुद्र से घिरा था, लेकिन पूरे साल पानी की एक बूंद भी नहीं बरसी थी। सारे कुएँ सूख गए थे। मनुष्य, जानवर, पक्षी बिना पानी के मर रहे थे। असोंगी एक अच्छा जादूगर था। उसके गाँव वाले ही नहीं, दूर दूर से दूसरे लोग भी उसका जादू का खेल देखने आते थे। एक दिन दोनों दोस्त घास काटने को गए। असोंगी को अपनी छुरी तेज करनी थी, लेकिन आसपास कहीं पानी नजर नहीं आ रहा था। ऐसे में असोंगी जंगल में घुस गया और जादू के बल पर जमीन से पानी निकाल लिया। उसे लेकर वह अपने मित्र एनालो के पास गया। एनालो को बड़ा आश्चर्य हुआ। यह पानी तुम कहाँ से लाए हो? उसने असोंगी से पूछा। जंगल के भीतर से, असोंगी ने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। देखो, मैं तुम्हारा सबसे गहरा दोस्त हूँ, एनालो लालचपूर्वक बोला। मुझे भी यह जादू सिखाओ ना। एनालो मेरे दोस्त, मुझे तुम्हारी दोस्ती पर कोई शक नहीं, असोंगी ने सपाट आवाज में बोलना शुरू कर दिया। लेकिन मेरे गुरुजी का कहना था कि हर विद्या हर आदमी को नहीं सिखाई जा सकती, इसलिए। अच्छा, तो मैं जादू सीखने योग्य नहीं हूँ। उसकी बातें सुनकर एनालो क्रोधपूर्वक चीखा। इस नाराजगी से उसने अपने मित्र का सिर धड़ से उड़ा दिया। असोंगी के धड़ को उसने वहीं दफन कर दिया और सिर को लेकर घर आ गया। घर पर उसने असोंगी के सिर को एक खंभे पर लटका दिया। रात में वह सिर एनालो से बहुत सी बातें किया करता था। इससे डरकर एनालो गाँव छोड़कर भाग गया। वह दूसरे गाँव में जा पहुँचा। वहाँ उसने शादी की और आराम से रहने लगा। कुछ समय बाद उसके घर एक पुत्री का जन्म हुआ। वह बहुत खूबसूरत लड़की थी। सभी उसे प्यार करते थे। एक बार अचानक लड़की बीमार पड़ गई। एनालो ने उसका बहुत इलाज कराया, लेकिन किसी भी दवा से उसे आराम नहीं हुआ। दुखी और थका हारा एनालो एक रात जल्दी सो गया। गहरी नींद में उसने एक स्वप्न देखा। स्वप सपने में उसके दोस्त असोंगी के कटे हुए सिर ने उससे यह कहा, इस सिर को जमीन में दबा दो, उससे एक पेड़ उगेगा। जब उस पर फल आ जाए तब उस फल को तोड़ना। उस फल को काटने पर उसके भीतर पानी निकलेगा। वह पानी अपनी बेटी को पिलाओ, वह ठीक हो जाएगी। एनालो की नींद टूट गई। वह मुँह अंधेरे ही उठ बैठा और दौड़ता हुआ अपने पुराने गाँव में पहुँचा। घर के खंभे पर लटके असोंगी के सिर को उसने उसके बताए अनुसार ज़मीन में दबा दिया। कुछ समय बाद उस सिर से एक पेड़ पैदा हुआ। उस पर फल लगे। एनालो ने फलों को बीच से काटा और पानी निकालकर बेटी को पिलाया। कुछ ही दिनों में लड़की बिल्कुल चंगी हो गई। एनालो उसे स्वस्थ देखकर बहुत खुश हुआ। उसे दुख हुआ कि उसने ओसंगी जैसे भला चाहने वाले मित्र के साथ घात किया। निकोबार के लोग आज भी नारियल को असोंगी के सिर से पैदा हुआ फल मानते हैं। एक थी रुस्मा, यह असम की लोक कथा है। असम के ग्वालपाड़ ज़िले में एक नदी के किनारे लक्ष्मीनंदन साहूकार रहता था। घर में पत्नी व एक बच्ची रुस्मा के सिवा कोई न था, परंतु भाग्य पर किसका बस चला है। तीन दिन बुखार के बाद ही रुस्मा के माँ के प्राण उड़ जाते रहे। लक्ष्मीनंदन ने रुस्मा को बहुत समझाया, परंतु बच्ची दिन रात माँ के लिए रोती रही। लक्ष्मीनंदन के चाचा ने एक उपाय सुझाया, क्यों ना तुम दूसरा ब्याह कर लो, बच्ची को माँ भी मिल जाएगी, तुम्हारा घर भी संवर जाएगा। साहूकार ने सोच विचार कर दूसरे विवाह का फैसला कर लिया। रुस्मा की सौतेली माता का स्वभाव अच्छा न था। साहूकार को राजा के काम से कुछ महीने के लिए बाहर जाना पड़ा। उसके घर से निकलते ही माँ ने रुस्मा के हाथ में मछली पकड़ने की टोकरी थमा कर कहा, चल अच्छी अच्छी खवाई मछलियाँ पकड़ कर ला। बे, बेचारी छोटी सी रुस्मा को मछली पकड़ना नहीं आती थी। वह नदी किनारे बैठकर रोने लगी। तभी पानी में हलचल हुई और एक सुनहरी मछली ने पानी से सिर निकाला। रुस्मा बिटिया, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम क्यों रोती हो? उसकी बात सुनकर मछली ने उसे खाने को भोजन दिया और उसकी टोकरी मछलियों से भर दी। विमाता को पता चला तो उसने रुस्मा का नदी पर जाना बंद करवा दिया। एक दिन चिलचिलाती धूप में उससे बोली, चलो सारे बाग को पानी दो। भूखी प्यासी रुस्मा पेड़ के नीचे बैठी रो रही थी। उसकी मरी हुई माँ एक तोते के रूप में आई। उसने रुस्मा को मीठे मीठे फल खाने को दिए और रोज आने को कहा। विमाता तो रुस्मा को भोजन नहीं देती थी। रुस्मा रोज पेड़ के नीचे आकर बैठ जाती, तोता उसे मीठे मीठे फल खिलाता। सौतेली माँ ने यह बात सुनी तो उसने पेड़ ही कटवा दिया। रुस्मा का बाग में जाना भी बंद हो गया। फिर उसकी माँ एक गाय के रूप में आने लगी। सौतेली माँ ने देखा कि रुस्मा तो दिन रात मोटी हो रही है। उसने पता लगाया कि एक गाय रोज रुस्मा को अपना दूध पिलाती है। सौतेली माँ ने गाय को मारने की कोशिश की, परंतु गाय ने उसे ही सींग से मारकर भाग गई।
वह गुस्से में आग बबूला हो गई। रुस्मा पर कड़ी नज़र रखने लगी। कुछ दिन बाद उसने देखा कि रुस्मा घर के पिछवाड़े खेती में से टमाटर तोड़कर खाती है। उसने वह पौधा बेरहमी से उखाड़ दिया। रुस्मा को एक कमरे में बंद कर दिया। भोली भाली रुस्मा को उसने पीने के लिए पानी तक न दिया। रुस्मा की माँ ने एक चूहे का रूप धारण किया। उस अंधेरे कमरे में वह रुस्मा के सामने जा पहुँची। आँखों में आँसू भरकर बोली, रुस्मा मत रो, मैं आई हूँ, तेरे लिए भुने चराए भुने कराई अनाज का मिश्रण लाई हूँ। रुस्मा ने जी भर कराई खाया और माँ द्वारा लाया गया पानी पिया। बंद कमरे में भी रुस्मा फल फूल रही थी। यह देखकर सौतेली माँ ने उसे जान से मारने का निश्चय कर लिया। साहूकार के लौटने में चार दिन की ही देर थी। रुस्मा की माँ ने उसे ऐसे वस्त्र दिए जिसे पहनकर वह सुरक्षित हो गई। उन वस्त्रों पर तलवार के वार का असर नहीं होता था। सौतेली माता का हर वार खाली गया। साहूकार लौटा तो रुस्मा के लिए बहुत सा सामान लाया। वह रुस्मा को पुकारने लगा। तभी कमरे में से आवाज़ आई, अगर रुस्मा के प्राण बचाना चाहो तो नई माँ को धक्के देकर निकालो। लक्ष्मी नंदन ने रुस्मा की सारी पिछली बातें सुनी तो उसे पत्नी पर बड़ा गुस्सा आया। ज्यों ही वह बाज़ार से लौटी तो लक्ष्मी नंदन ने उसे घर में घुसने नहीं दिया। वह रोती कलपती अपनी माँ के घर लौट गई। रुस्मा अपने पिता के साथ सुख से रहने लगी। उस दिन के बाद माँ की आत्मा फिर नहीं आई। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। Thank you.